हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जिस तरीके से मैं यहाँ पे आपके सामने अपने आप को प्रेजेंट कर रहा हूँ, पीछे कंप्यूटर की स्क्रीन आ रही है, मैं आपसे यहाँ पे बात कर रहा हूँ और आप मुझे देख रहे हैं और आप यहाँ पे कंप्यूटर स्क्रीन भी देख रहे हैं। तो जिस तरीके से मैं आपको अपने आप को रिप्रेजेंट करता हूँ, इस तरह की वीडियो एडिटिंग आप कैसे कर सकते हैं। वीडियो एडिटिंग एक काफी वास्ट चैप्टर है और वीडियो एडिटिंग काफी तरीकों से की जाती है, तो उसको एक ही वीडियो में इंक्लूड करना तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन जिस तरह की क्वेरी मेरे पास आती है कि सर आप जिस तरीके से वीडियो एडिटिंग करते हैं उस तरह से वीडियो एडिट कैसे करते हैं, तो आज मैं आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो में रिवील कर रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। सबसे पहले आपको जरूरत है यहाँ पर इस तरह की वीडियो एडिटिंग, एडिटिंग करने के लिए एक ग्रीन स्क्रीन की, जो आपके बैकग्राउंड में होनी चाहिए और अपने आप को ग्रीन स्क्रीन के आगे रख के आपको अपने आप को रिकॉर्ड करना है। चाहे आप अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग कीजिए मोबाइल से या फिर कैमरा से, ये डिपेंड करता है आपके पास कौन सी डिवाइस है रिकॉर्डिंग के लिए। उसके बाद जो दूसरी स्क्रीन आपको रिकॉर्ड करनी होती है वो होती है आपके सिस्टम की स्क्रीन, जो कि आप स्क्रीन रिकॉर्डर की हेल्प से रिकॉर्ड करते हैं। यहाँ पर आपके सिस्टम में एक स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा होता है और उधर आपके फोन में आपकी रिकॉर्डिंग चल रही होती है। दोनों ही एक साथ चल रहे होते हैं जिससे कि दोनों को सिंक किया जा सके। उसके बाद जो आगे का काम है वो हम करते हैं video editing software से। यहाँ पर आपके पास कई तरीके के ऑप्शन हैं जिनसे आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। आप फिल्मोरा से भी कर सकते हैं, Camtasia से भी कर सकते हैं और भी अदर ऑप्शन है, आप हिट फिल्म वगैरह से भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे मैं आपको बेसिक चीज बताऊंगा कि हम Camtasia से किस तरीके से यहाँ पर इस तरह की एडिटिंग कर सकते हैं। तो Camtasia मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। आपके पास Camtasia कोई सा भी वर्जन हो आप इसका यूज ले सकते हैं। तो Camtasia यहाँ पर ओपन हो गया है, आप देख सकते हैं। Camtasia का इंटरफेस कुछ इस तरीके से है। यहाँ पर आपके पास जो व्हाइट यहाँ पे कलर का जो व्हाइट बॉक्स आ रहा है ये आपके पास मीडिया फाइल्स स्टोर करने के लिए है और ये आपका प्रीव्यू है और नीचे सभी लेयर्स हैं। Camtasia की सबसे खास बात यह है कि आप इसमें कितनी भी लेयर्स ऐड कर सकते हैं, लेयर बाय लेयर आपके पास यहाँ पे लेयर बाय लेयर आप वर्क कर सकते हैं। तो ये सबसे मेजर फीचर है Camtasia का। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मेरे पास दो क्लिप हैं। ये वो क्लिप है जो मेरे बैकग्राउंड क्लिप है जो मैंने स्क्रीन रिकॉर्डर से रिकॉर्ड की है, और ये वो क्लिप है जो मैंने आ, कैमरा से रिकॉर्ड की है, ठीक है, जिसमें आप देख सकते हैं पीछे बैकग्राउंड लिखा, पीछे बैकग्राउंड में ग्रीन कलर का कर्टेन है, ठीक है।
हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2Day Tech। गाइस, जैसे कि मैंने अभी थंबनेल में देखा, मैं यहाँ पे आपको आज फोटोशॉप की चार बटन की एक ट्रिक बताने वाला हूँ।
हालांकि पूरा कर्टेन मैं यहाँ पे कवर नहीं कर पाया हूँ इस वीडियो में, तो मैं उसके हिसाब से भी यहाँ पे एडजस्ट कर सकता हूँ।
यहाँ पर लिखा गया फोटोशॉप तीन बटन प्रेस करके हम इस तरीके के पैटर्न यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं।
अगर मैं पूरा कर लेता तो और ज्यादा बेटर रहता, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल हम यही क्लिप ले रहे हैं, इसको मैं क्लोज कर देता हूँ और इन दोनों क्लिप को हम अपने Camtasia में यहाँ पर आ, मीडिया फाइल्स में इंपोर्ट कर देते हैं, ठीक है।
सैंपल में आपको आज सर्कुलर पैटर्न फोटोशॉप की मदद से।
यहाँ पर आपने देखा दोनों वीडियो मैंने इंपोर्ट कर दिए।
ठीक है, इंपोर्ट करने के बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप अपनी पीछे वाली स्क्रीन को इसमें लेयर्स पर प्लेस करेंगे। ठीक है, इस तरीके से मैंने लेयर पे प्लेस किया। ठीक है, और यहाँ पर ये स्क्रीन प्लेस हो गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा एडिटिंग डायमेंशन का। ठीक है, तो एडिटिंग डायमेंशन पे जाके आपको किस क्वालिटी में यहाँ पर वीडियो एडिट करना है वो यहाँ पे आप डायमेंशन सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो डायमेंशन सेट कर रखी है one nine two zero, one nine two zero by one zero eight zero मैंने पिक्सल्स की डायमेंशन यहाँ पे सेट कर रखी है, जो कि one zero eight zero pixel H D quality की यहाँ पे वीडियो एडिटिंग यहाँ पे होगी। ठीक है, और यहाँ पे सेवन ट्वेंटी पी की भी आप कर सकते हैं, ग्रेट फॉर यूट्यूब लिखा आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने हाईएस्ट क्वालिटी यहाँ पे कर रखी है, इससे ज्यादा क्वालिटी के लिए भी आप उसका रेजोल्यूशन भी यहाँ पर दे सकते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर वन जीरो एट जीरो यहाँ पे सिलेक्ट कर रखा है, ओके कर दिया। बैकग्राउंड कलर आप चाहें तो चूज कर सकते हैं, अदरवाइज बैकग्राउंड ब्लैक ही रहने दीजिएगा। ओके कर दिया यहाँ पे, और इसको आप इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। जैसे मैंने इसको इंपोर्ट करा था तो इसका साइज यहाँ पे आया था, तो मैं इसको स्क्रीन के साइज से यहाँ पे मैनेज कर देता हूँ। ठीक है, मैं इसको सेट कर दिया। नीचे आप देखिए यहाँ पर आपके पास लेयर्स आ रही हैं। सबसे पहले इन चीजों को समझ लीजिए, उसके बाद ही आप एडिटिंग कर पाएंगे। और लेयर्स के जस्ट ऊपर आप अपनी ये ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो को प्लेस कर देंगे इस तरीके से। ठीक है, ये एक टाइमलाइनर है जो कि वीडियो के साथ साथ मूव हो रहा है इस तरीके से। और यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ये वेव फॉर्म्स हैं, जिसके अकॉर्डिंगली आप अपने वीडियो को कट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। अपने कान में ईयर प्लग्स लगाइए और देखिए जहां जहां पर आपको अपना वीडियो कट करना है किस तरीके से, इस तरीके से। यहाँ पर आप दोनों लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। ब्लू हो गई that mean दोनों लेयर। अगर नीचे वाली ऊपर वाली के सिंक में अगर आपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ ऑडियो रिकॉर्डिंग भी की है तो यहाँ पर भी आपके पास वेव फॉर्म्स आ जाएंगी जिनको आप इजीली पहचान सकते हैं। अदरवाइज आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको सेट करेंगे अपने ऊपर वाली लेयर को, जो लेयर सेलेक्ट होगी वो ब्लू होगी। ठीक है, इसको हमने सेलेक्ट किया। ठीक है, सेलेक्ट करने के बाद आपने एडजस्ट कर लिया। आप चाहे तो इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, एडजस्ट करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे ग्रीन कलर रिमूव करते हैं। ग्रीन कलर रिमूव करने से पहले मैं यहाँ पे आपको टूल्स के बारे में बता देता हूँ। यहाँ पर लाइब्रेरी में आते हैं, ये क्लिप बिन है। क्लिप बिन में आपकी सभी क्लिप्स यहाँ पे इमेजेस वगैरह जो भी यहाँ पे आप इंपोर्ट करेंगे, ऑडियो फाइल्स वीडियो फाइल्स वो यहाँ पे रहेगी। देन इसके बाद लाइब्रेरी है, लाइब्रेरी में इसके कुछ अपने इफेक्ट्स हैं और वीडियो फाइल्स हैं, क्लिप फाइल्स हैं जो यहाँ पे आप इंसर्ट कर सकते हैं, लाइक बेसिक टाइटल, इस तरह के टाइटल्स आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, डबल क्लिक करके मैं यहाँ पे आपको प्रीव्यू शो कर रहा हूँ। ओके, यहाँ पे काफी सारी थीम्स आपको मिल जाती है, इन सभी को आप इंसर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसकी अभी हमें जरूरत नहीं है, हम चलते हैं आगे, कॉल आउट्स पे चलते हैं। कॉल आउट्स में आपके पास काफी सारे फीचर्स आ जाते हैं। सपोज किसी पर्टिकुलर मार्क पे आपको रेड करना हो तो आप ये चूज कर सकते हैं। आपको इस तरीके का आइकन किसी पर्टिकुलर जगह पर यूज करना है तो वो आप कर सकते हैं। अगर आपको कहीं ब्लर करना हो तो आप ये इफेक्ट यूज ले सकते हैं। ठीक है, इसको यूज करना भी ये बताएंगे जब हम इस क्लिप पे वर्क करेंगे। देन इसके बाद जूम इन पैन है। देन यहाँ पे जूम इन पैन है, यहाँ पे आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। इसका कोई खास यूज नहीं है, लेकिन जो मैं आपको यहाँ पे वीडियो एडिटिंग बता रहा हूँ उसमें इसका कोई यूज नहीं है। ऑडियो में आप यहाँ पे इसकी ऑडियो मेंटेन कर सकते हैं, volume up and volume down कर सकते हैं, ठीक है। ये वॉल्यूम डाउन हो गई, आप देख सकते हैं वेवफॉर्म कम हो रही है, और जो ब्लू कलर की जो लेयर है, जो जिस पे ब्लू कलर आ रहा है वो सिलेक्टेड है, ठीक है। वॉल्यूम अप करा तो वॉल्यूम अप हो गई, ठीक है। इसको साइलेंस करना है तो साइलेंस हो गई, फिर वॉल्यूम अप करना है तो वॉल्यूम अप आप कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से। ओके, और भी काफी सारे फीचर्स हैं इसमें, enable volume levelling, noise removal, mix to mono, इनकी आपको जरूरत नहीं है। ट्रांजिशन, जब आप दो क्लिप पे वर्क करेंगे तो उनके बीच में आप ट्रांजिशन यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे मोर में आएंगे, यहाँ पर आपके पास और चीजें आ जाती हैं। कर्सर इफेक्ट, कर्सर में इफेक्ट दे सकते हैं, विजुअल प्रॉपर्टीज, ठीक है, voice narration, record camera, caption. तो यहाँ पे जो हम जिस तरह की एडिटिंग यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं, वीडियो की लेंथ लंबी ना हो इसलिए मैं यहाँ पे आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ। विजुअल प्रॉपर्टीज में हम जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हालांकि Camtasia एक बहुत ही वास्ट सॉफ्टवेयर है, आप इससे बहुत कुछ कर सकते हैं, स्क्रीन तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्ड करके डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं, बहुत कुछ इससे किया जा सकता है। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट विजुअल प्रॉपर्टी पे आ गए हैं। अगर आपको यहाँ पे आइकन नजर नहीं आता है तो मोर में जाके आप विजुअल प्रॉपर्टीज पे जा सकते हैं। विजुअल प्रॉपर्टीज में जाने के बाद आप यहाँ पे आएंगे, आप देख सकते हैं ऐड एनिमेशन लिखा आ रहा है और नीचे यहाँ पर आपके पास रिमूव कलर आ रहा है। विजुअल इफेक्ट में रिमूव कलर को आप चेक करेंगे और यहाँ पे कलर सेलेक्ट करेंगे कि कौन सा कलर आपको अपनी स्क्रीन में से रिमूव करना है। पीछे यहाँ पे हमने ग्रीन स्क्रीन यूज की है। आप चाहें तो अगर आपके पास लाल कलर का पर्दा है तो वो भी यूज कर सकते हैं, तो लाल कलर रिमूव हो जाएगा। एक ऐसा ऑड कलर अपने पीछे पर्दे में यूज ले सकते हैं जिसको आप अपनी स्क्रीन से रिमूव कर पाए। अगर सपोज मैं पीछे ब्लैक कलर का पर्दा ले लेता हूं तो ब्लैक कलर अगर मैं रिमूव करूंगा तो मेरे बाल, आंख और टी शर्ट, मॉनिटर ये सब रिमूव हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे सब कलर चूज करते हैं कि हमें कौन सा कलर रिमूव करना है। तो यहाँ से कलर पिकर यूज ले लेते हैं, सिलेक्ट कलर, सिलेक्ट कलर से हम डायरेक्ट यहाँ से जो कलर हमको रिमूव करना है वो सिलेक्ट करते हैं। हम इस तरीके से हमने कलर रिमूव किया। आप देख सकते हैं कुछ ज्यादा ही रिमूव हो गया, धुंधला सा आ रहा है, तो वो हम यहाँ से टॉलरेंस उसकी सेट कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे टॉलरेंस सेट हो गई है। ओके, और यहाँ पे सॉफ्टनेस वगैरह आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, ठीक है। मुझे ये परफेक्ट लग रहा है अभी के लिए, तो मैं इसको इस तरीके से रहने दूंगा। अगर सपोज आपको शेडो भी इसमें ड्रॉप करनी है, सपोज मेरे पीछे शेडो आए, तो आप यहाँ पे ड्रॉप शेडो पे क्लिक कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपके पास शेडो आ जाएगी। डिस्टेंस सेट कीजिए, डायरेक्शन सेट कीजिए इस तरीके से, ओपेसिटी सेट कीजिए और ब्लर कर दीजिए इसको, तो एक परफेक्ट शेडो आपके पीछे आ जाएगी। ओके, तो ये था आपका विजुअल इफेक्ट जिसको आपने इस तरीके से सेट कर दिया।
अब आपको ऐसा लग रहा है कि सपोज ये जो एरिया है वो एक्स्ट्रा आ रहा है, तो आप इसको क्रॉप कर सकते हैं। क्रॉप करने का ऑप्शन आपको यहाँ पर ऊपर यहाँ पर आइकन में मिलेगा, ठीक है। टॉगल क्रॉप मोड, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास आपकी लेयर सेलेक्ट होनी चाहिए जिस पे आप वर्क कर रहे हैं, और यहाँ से आप क्रॉप क्रॉप कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे अगर आपको लग रहा है कि यहाँ पर शेडो ठीक से नहीं आ रही, तो वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर आ, जो वॉल है उसका व्हाइट पोर्शन कुछ आ रहा था। हमें यहाँ पर अगर यहाँ तक हम इसको क्रॉप करते हैं तब इस यहाँ पे परफेक्टली यहाँ पे हमारे पास शेडो आ रही है, ठीक है। अब हम इसको वापस से इस पे क्लिक करेंगे तो वापस से नॉर्मल मोड में आ जाएगा। नॉर्मल मोड में हम इसको इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं और इसको हम आगे पीछे करेंगे तो आप देख सकते हैं परफेक्ट व्यू मेरे पास यहाँ पे आ रहा है। तो आपके पास पीछे जितना स्पेस हो आ, उस हिसाब से आप कवर कर सकते हैं। मैं कई बार कवर तो कर सकता हूँ, लेकिन मैं जल्दीबाजी में उसको कवर नहीं करता हूँ। डायरेक्ट जैसे मुझे जितना भी एरिया मिलता है मैं उसमें एडिटिंग यहाँ पे आपके लिए कर देता हूँ। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने आ, पीछे से बैकग्राउंड हटा लिया है। अब नेक्स्ट टास्क है हमारा, आप जिस तरीके से मेरे वीडियो में देखते हैं कि किस तरीके से zoom in and zoom out होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपकी लेयर सेलेक्ट रहेगी, जिस लेयर को आपको zoom in and zoom out करना है उस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको और किसी टूल की जरूरत नहीं है, जस्ट आप विजुअल प्रॉपर्टीज में ही रहेंगे और यहाँ पे ऐड एनिमेशन पे क्लिक करेंगे। ऐड एनिमेशन पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे एक एरो आ जाएगा, ठीक है। और उस एरो पर आपको अभी कुछ छेड़खानी नहीं करनी है। ऐड एनिमेशन पे क्लिक करने के बाद जस्ट आपको स्केल यहाँ पे बढ़ाना है, ठीक है। इस तरीके से स्केल आपने बढ़ा दिया और सपोज मुझे यहाँ पर हाईलाइट करना है तो मैं इस तरीके से अपनी पीछे वाली क्लिप को, जिस क्लिप को आपको मूव करना है वो आपकी सिलेक्ट रहेगी, मूव कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा यहाँ पे पॉइंटर आ गया। अब देखिए आप, मैं इसको टाइमर को पीछे लेके आता हूँ, टाइम टाइम लाइनर को, और मैं यहाँ पे प्ले करता हूँ तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से आ गया।
चाहे आपको डिज़ाइनिंग आती हो या ना आती हो। तो चलिए किस तरीके से क्रिएट करेंगे और देखते हैं इन चार बटन का मैजिक।
अब सपोज वापस से एनिमेशन देना है, इस पर क्लिक करा और यहाँ पर इस तरीके से आ गया, ठीक है। जस्ट आपको मूव कर देनी है, तो आप देखिए यहाँ पे किस तरीके से मूव हुआ,
चाहे आपको डिज़ाइनिंग आती हो या ना आती हो।
ठीक है। और जैसे ही इस एरो तक टाइम लाइनर आएगा ये यहाँ पे मूव हो गया, ठीक है।
तो चलिए किस तरीके से क्रिएट करेंगे और देखते हैं इन चार बटन का मैजिक। तो सबसे पहले तो हम यहाँ
अब सपोज यही चीज मुझे अपने साथ करनी है। आपने देखा है कि कई बार मैं अपने आप को स्क्रीन के अकॉर्डिंगली बड़ा छोटा यहाँ पे कर लेता हूँ। ऐड एनिमेशन करेंगे, इसको मैं छोटा कर देता हूँ, एडजस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे आप देखिए,
और देखते हैं इन चार बटन का मैजिक। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे फोटोशॉप ओपन कर लेते हैं।
ठीक है, यहाँ पे छोटा हो गया, ठीक है।
मैं यहाँ पे सर्च में गया
वापस से हम यहाँ पे बड़ा कर सकते हैं, इसको बड़ा हो गया, ठीक है। यहाँ पे एरो आ जाएगा अब आपके पास,
कर लेते हैं। मैं यहाँ पे सर्च में गया और पी एच फोटोशॉप हमने ओपन कर लिया।
ठीक है, बड़ा हो गया। अब सपोज आपको ऐसा करना है कि आपको इतना जल्दी बड़ा या छोटा नहीं करना, धीरे धीरे करना है।
फोटोशॉप सी एस सिक्स मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ।
तो जैसे सपोज मैं यहाँ पे ऐड एनिमेशन करता हूँ और यहाँ पे इसको सेट कर देता हूँ, कहाँ पर, यहाँ पर सेट कर देता हूँ और इस एरो की लेंथ मैं यहाँ पे बढ़ा दूंगा, तो उतना ही टाइम यहाँ पे बड़ा या छोटा लेने में लेगा,
फोटोशॉप ओपन हो गया। यहाँ पर कर रहा हूँ, फोटोशॉप ओपन हो गया। यहाँ पर कंट्रोल प्लस एन दबाएंगे और एक न्यू कैनवास हम ओपन करेंगे।
ठीक है। आप देख सकते हैं पीछे स्क्रीन यहाँ पे मूव हो रही है,
न्यू कैनवास ओपन करने से जो सेटिंग्स आप अपने कैनवास के लिए देखना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं।
ठीक है। तो आप प्रीव्यू में मेरे जस्ट ऊपर यहाँ पे देख पा रहे हैं कि क्या यहाँ पर हो रहा है।
यहाँ पे यहाँ पे विड्थ एंड हाइट हम डिसाइड कर देते हैं, पिक्सल की जगह इंचेस कर देते हैं।
तो इस तरीके से आप यहाँ पे एडिटिंग करते हैं।
यहाँ पे जिस तरीके से मैंने आपको बताया जूम इन जूम आउट आप इस तरीके से परफॉर्म करते हैं। कुछ चीजें जैसे सपोज कॉल आउट के बारे में आपको बता देता हूँ। कॉल आउट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास काफी सारे कॉल आउट आते हैं। जैसे सपोज कहीं पर आपको मार्क करना है तो आप जस्ट इसको सिलेक्ट करेंगे रेड मार्क को, तो यहाँ पे कॉल आउट आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास जब आप बीच में आएंगे, टाइम लाइनर को बीच में आएंगे तो परफेक्टली बना हुआ नजर आएगा। आप इसको कहीं पर भी लगा दीजिए और एडजस्ट कर दीजिए। जैसे सपोज डिलीट पे मैं एडजस्ट करता हूँ तो यहाँ पे इस तरीके से आपके पास यहाँ पर डिलीट पर ये आ गया, ठीक है।
Width 10 and height 10, ठीक है। रेजोल्यूशन आप अपने हिसाब से दे सकते
और यहाँ पर इस तरीके से आप इसको कितनी देर रखना है, कब तक रखना है, यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हैं। कॉल आउट की अपनी यहाँ पर प्रॉपर्टीज हैं, ड्रॉ टाइम कितना देना है, फेड आउट देना है नहीं देना है, या फिर कितने टाइम का देना है। बॉर्डर आपको किस कलर का चाहिए, येलो कलर का भी आप ले सकते हैं, जो भी अपना मनपसंद कलर हो वो आप ले सकते हैं। जैसे अभी तो हमने रेड ले रखा है, आप चाहें तो यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं। जैसे सपोज आपको यहाँ पे ब्लर इफेक्ट लेना है तो इसी पे आप ब्लर सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ पे आप देखिए कि ब्लर यहाँ पे हो गया। तो आपको पर्टिकुलर चीज कोई ब्लर करनी हो एक पर्टिकुलर टाइम में तो यहाँ पे आप कॉल आउट का यूज ले सकते हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे अब ब्लर हो गया, ठीक है।
एडजस्ट कर लेते हैं width 10 and height 10, ठीक है।
तो यहाँ पे इस तरीके से हम एडिटिंग का यूज ले रहे हैं।
रेजोल्यूशन आप अपने हिसाब से दे सकते
अब आपको सपोज कहीं से क्रॉप करनी है, कहीं से कट करनी है, अगर आपकी ऊपर वाली लेयर और नीचे वाली लेयर आप अपनी ईयर प्लग्स लगा के सुन रहे हैं, ठीक है, और दोनों सिंक में चल रही हैं, तो आप दोनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप के पास स्प्लिट का ऑप्शन आता है, स्प्लिट करेंगे। देन यहाँ पर जैसे सपोज यहाँ पर वेव फॉर्म नहीं है, देन यहाँ पे मैं सिलेक्ट करूंगा, स्प्लिट करूंगा और यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करके डिलीट कर दूंगा और आ, आपको एक कंप्लीट आप इसको शिफ्ट कर सकते हैं इस तरीके से।
यहाँ पे सर्कुलर पैटर्न क्रिएट कर सकते हैं, चाहे आपको डिजाइनिंग
ओके, तो यहाँ पे इस तरीके से ये टास्क परफॉर्म हो रहा है कंप्लीटली कि आप किस तरीके से यहाँ पे वीडियो एडिट कर सकते हैं।
आती हो या ना आती हो। तो चलिए किस तरीके से क्रिएट करेंगे और देख
ऑडियो में आप यहाँ पे इनकी ऑडियो फाइल्स को ऑडियो फाइल्स को एडिट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो भी इसमें आप इफेक्ट देना चाहें दे सकते हैं। यहाँ पे आप कितनी भी लेयर्स यूज़ कर सकते हैं, प्लस प्लस करेंगे तो यहाँ पर आपके पास लेयर्स आती रहेगी, या फिर जैसे ही ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे आपके पास लेयर्स आती रहेगी। अगर आपको इसमें कोई इमेज यूज़ करनी है तो वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जस्ट इस क्लिप वाले सेक्शन में आप इमेज इंपोर्ट करेंगे, देन यहाँ पे प्लेस कर देंगे और आप यहाँ पे इमेज यूज कर सकते हैं। जैसे सपोज फॉर एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक Subscribe की इमेज यहाँ पे लेता हूँ, मैंने यहाँ पे इंपोर्ट करी और जैसे सपोज मैं यहाँ पे इसको इस तरीके से प्लेस कर देता हूँ। टाइमलाइनर को आप यहाँ पे लाइए अपने ऑब्जेक्ट को देखने के लिए बीच में, इसको आप इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास ट्रांजिशन आ रहे हैं, ट्रांजिशन का आप यूज ले सकते हैं। फेड ट्रांजिशन यहाँ पे शुरू में लगाइए, एंड में लगाइए और इस तरीके से अब आपके पास Subscribe बटन इस तरीके से आएगा।
हमने ओपन कर लिया फोटोशॉप सी एस।
ठीक है, फेड होता हुआ आएगा और फेड होता हुआ गायब हो जाएगा।
सिक्स में यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, बस ओपन हो गया है। यहाँ पर कंट्रोल प्लस एन दबाएँगे और एक न्यू कैनवास हम ओपन करेंगे।
इस तरीके से आप मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स यहाँ पे यूज ले सकते हैं।
न्यू कैनवास ओपन करने से जो
इस, इस तरीके से आप एडिटिंग कर सकते हैं। अब अगर आप Teachers हैं या फिर आप ट्यूटोरियल बनाते हैं या फिर ट्यूटोरियल बनाना चाहते हैं जिसमें आप पीछे अपने पीपीटी, स्लाइड शो या फिर जो भी आप शो करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप कर सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्ड करके। Camtasia के बहुत सारे फीचर हैं। ये जो चीज़ है जो मैंने आपको बताई ये आप लगभग लगभग हर सॉफ्टवेयर से कर सकते हैं, फिल्मोरा से भी कर सकते हैं। फिल्मोरा में भी आपको इस तरीके के फीचर्स मिल जाएंगे जिस तरीके से आप यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हैं। जस्ट क्रोमा की सिलेक्ट कीजिए, लेयर वाइज लेयर आप यूज कीजिए अपनी क्लिप्स को और आप कर पाएंगे बहुत आसानी से। जब आपकी क्लिप यहाँ पे कंप्लीट हो जाए, कंप्लीट एडिट करके, तो जस्ट आप प्रोड्यूस एंड शेयर में जाएंगे, अपनी जिस क्वालिटी में आपको प्रोड्यूस करना है उसको सिलेक्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपने प्रोडक्शन का नेम देंगे और जस्ट फिनिश कर देंगे। फिनिश करते ही आप देखेंगे कि प्रोजेक्ट आपका रेंडर होने लगेगा और रेंडर होने के बाद आपका कंप्लीट प्रोजेक्ट यहाँ पर आ जाएगा, वीडियो फाइल डायरेक्ट यहाँ पे आ जाएगी। Camtasia की सबसे खास बात यह है कि इससे जो रेंडरिंग स्पीड है वो ज़्यादा आती है और ऑलरेडी ऑप्टिमाइज्ड साइज आपके पास वीडियो का आता है जो कि काफ़ी कम होता है compare to other video editing software. तो आप इसका यूज़ यहाँ पे ले सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और आपकी काफ़ी सारी मुश्किलें आसान कर देगा अगर आपको वीडियो बनाने में प्रॉब्लम आ रही हो या फिर इस तरीके का वीडियो आपको बनाने हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।